नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
21 नवंबर को Cm Hemant करेंगे राज्य भर के पार्टी पदाधिकारियों के साथ ऑनलाइन संवाद। Jharkhand की सबसे बड़ी क्षेत्रीय राजनीतिक पार्टी Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने लोकसभा चुनाव की तैयारियां शुरू कर दी है। खुद राज्य के मुख्यमंत्री सह जेएमएम के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन अपनी देखरेख में तैयारी को अंतिम रूप देने में लगे हुए हैं। इसी क्रम में मंगलवार 21 नवंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राज्य भर के सभी जेएमएम पदाधिकारियों, जिला अध्यक्षों, जिला कमेटी के पदाधिकारियों के साथ ऑनलाइन संवाद करेंगे। पार्टी सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मंगलवार दोपहर दो बजे झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष सह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पार्टी पदाधिकारियों के साथ ऑनलाइन संवाद शुरू होगा। इससे पहले 26 अक्टूबर 2023 को Ranchi के सोहराई भवन में कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन ने Jharkhand मुक्ति मोर्चा के राज्य संगठनिक बैठक की थी। मैट्रिक और इंटर परीक्षा का टाइम टेबल जारी। Jharkhand academic council JAC Ranchi की मैट्रिक और इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षाएं फरवरी 2024 में आयोजित की जाएगी। जैक दसवीं और बारहवीं परीक्षा डेटशीट के अनुसार दोनों कक्षाओं की बोर्ड परीक्षा 6 फरवरी से शुरू होगी और 26 फरवरी 2024 तक चलेगी। Jharkhand बोर्ड दसवीं बारहवीं परीक्षा 2024 में भाग लेने जा रहे छात्र बोर्ड परीक्षाओं का पूरा टाइम टेबल जैक के ऑफिशियल वेबसाइट jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। मैट्रिक इंटर बोर्ड परीक्षा का टाइम टेबल देखने के लिए आप डायरेक्ट लिंक के द्वारा भी देख सकते हैं। बता दें, जैक Jharkhand मैट्रिक की परीक्षा सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट से दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट तक होगा। वहीं यह परीक्षा ओ एम आर सीट पर सुबह नौ पैंतालीस से ग्यारह बीस तक होगी। इसके बाद के समय में उत्तर पुस्तिका में होगी। वहीं जैक Jharkhand इंटरमीडिएट की वार्षिक परीक्षाएं दूसरी पाली में दोपहर दो बजे से शाम पाँच बजकर बीस मिनट तक होगी। आचार संहिता उल्लंघन मामला, Cm Hemant की याचिका पर आज होगी सुनवाई। आचार संहिता उल्लंघन मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर दर्ज मामले को लेकर दाखिल याचिका पर मंगलवार को सुनवाई होगी। यह मामला हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। बता दें, सत्रह अक्टूबर को अदालत ने Cm Hemant सोरेन के खिलाफ पीड़क कार्रवाई और निचली अदालत की कार्रवाई पर रोक लगा दी है। अदालत ने मामले में राज्य सरकार से जवाब मांगा है। इस मामले में Cm Hemant सोरेन ने याचिका दाखिल की है। पिछली सुनवाई के दौरान हेमंत सोरेन की ओर से कहा गया है कि उनके खिलाफ तो जो मामला दर्ज किया गया वह सही नहीं है। उन्होंने आचार संहिता का उल्लंघन नहीं किया है। ऐसे में दर्ज प्राथमिकी और निचली अदालत की कार्यवाही निरस्त की जाए। बता दें कि वर्ष 2014 के चुनाव में Cm Hemant सोरेन अपनी पार्टी के उम्मीदवार के पक्ष में चुनावी सभा करने गए थे। इस दौरान पश्चिमी सिंहभूम के आदित्यपुर थाना में पुलिस ने चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन करने के आरोप में मामला दर्ज किया था।
गढ़वा में 40 हाथियों के झुंड ने मचा रखा है उत्पात। गढ़वा जिले के रमकंडा में छत्तीसगढ़ के रिजर्व एरिया व पीटीआर क्षेत्र से गढ़वा दक्षिणी वन क्षेत्र वाले इलाकों में 15 दिन पहले पहुँचे 40 हाथियों के झुंड ने बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया है। चिनिया व रंका के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पात मचाने के बाद हाथियों के झुंड ने रमकंडा के मंगराही व कुसवार गाँव में रविवार की रात जमकर उत्पात मचाया। कुसवार गाँव में हाथियों ने उत्पात मचाते हुए छह किसानों के खेत व खलिहान में रखे धान की फसल को चट कर दिया। वहीं मंगराही गाँव में हाथियों ने संतोष सिंह के घर व गौशाला को तोड़ते हुए गौशाला में बंधे दो भैंसों को भी पटक दिया है। इसमें एक भैंस की मौत घटनास्थल पर ही हो गई, वहीं दूसरे भैंस की कमर टूट जाने से वह गंभीर रूप से घायल हो गया है। बाबूलाल मरांडी ने सरकार पर बोला हमला, कहा रोजगार के लिए पलायन चिंता की बात। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने राज्य सरकार पर एक बार फिर हमला बोला है। उन्होंने राज्य से हो रहे पलायन के लिए Hemant सरकार को जिम्मेदार बताया। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि हमारे पास प्रचुर मात्रा में खनिज संसाधन है, पर्यटन के दृष्टिकोण लिहाज से भी हम बेहतर हैं। इसके बाद भी राज्य से रोजगार के लिए पलायन होना चिंता की बात है। श्री मरांडी ने आगे कहा है कि अगर बुनियादी ढांचे को हमने मजबूत कर कानून और व्यवस्था को दुरुस्त किया होता तो लोगों को यहीं पर नौकरियाँ मिलती, लेकिन राज्य सरकार इस ओर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही, इसलिए पलायन बढ़ गया है। पूर्व सीएम ने कहा है कि राज्य से आदिवासियों की आबादी लगातार कम हो रही है। जब बड़ी आबादी संख्या में राज्य के लोग रोजगार के लिए बाहर जाते तो आबादी कम हो जाती है, लेकिन क्या उन्हें वहां भी रोजगार मिल पाता है, ये गौर करने वाली बात है। जैक मैट्रिक इंटर मॉडल प्रश्न पत्र दिसंबर में होगा जारी। जैक बोर्ड से मैट्रिक और इंटर परीक्षा देने वाले के लिए अच्छी खबर है। दरअसल जेसीईआरटी ने बोर्ड एग्जाम की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए मॉडल सेट प्रश्न पत्र तैयार कर इसे Jharkhand एकेडमिक काउंसिल को सौंप दिया है। जानकारी के अनुसार मॉडल सेट प्रश्न पत्र दिसंबर में जारी कर दिया जाएगा। प्रश्न पत्र का पैटर्न पूरी तरह मुख्य परीक्षा के तर्ज पर ही होगी। ज्ञात हो कि जैक ने परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया है। छह फरवरी से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा शुरू होगी। वहीं 26 फरवरी तक मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा आयोजित की जाएगी, जबकि प्रैक्टिकल परीक्षा का आयोजन 29 फरवरी से 12 मार्च 2024 तक होगा। वहीं एडमिट कार्ड 25 जनवरी 2024 से जैक बोर्ड की वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकता है। Jharkhand में अब ड्रोन से होगी खेतों की निगरानी। Jharkhand में ड्रोन के जरिए फसल और पौधों की सुरक्षा की जाएगी। ड्रोन से फसलों और पौधों को बचाने के लिए दवा का छिड़काव और सर्वे का काम किया जाएगा। इसके लिए कृषि विभाग की ओर से प्रस्ताव तैयार किया गया है।
इसमें कीटनाशक दवा और संबंधित कार्य के लिए उपकरण खरीदा जाएगा। इसके लिए संबंधित कमेटी को प्रस्ताव भेजा गया है। बता दें कि राज्य में इस तरह की योजना पहले से संचालित थी। कुछ सालों से इस योजना पर विभाग की ओर से ध्यान नहीं दिया जा रहा था। जब राज्य में लगातार दो सालों से कम वर्षा होने की वजह से कई प्रखंडों में सुखाड़ की स्थिति उत्पन्न हो गई तो देर से वर्षा होने पर किसानों ने धान की देर से रोपाई की है। जब विभाग की ओर से फसल नुकसान को लेकर जमीन आंकना कराया गया और इसमें फसल नुकसान के कारणों की भी जानकारी ली गई, तब समय पर कीटनाशक दवा का छिड़काव नहीं होने और अन्य रोगों से फसल के खराब होने की भी जानकारी मिली है। पारा शिक्षकों का धरना जारी, इक्यानवे दिनों से मांगों पर अड़े। Jharkhand के टेट पास पारा शिक्षक वेतन को लेकर धरने पर बैठे हैं। ये पिछले इक्यानवे दिनों से धरने पर हैं। इन टेट पास पारा शिक्षकों की संख्या पूरे Jharkhand में चौदह हजार बयालीस है। चौबीस जिले के टेट पास पारा शिक्षकों ने ये आपस में तय किया है कि हर दिन चौबीस में से किसी एक जिले के पारा शिक्षक धरना देने Ranchi राजभवन आते हैं। इन्होंने 21 अक्टूबर को रायत कार्यालय के सामने धरना प्रदर्शन किया। वहीं 11 नवंबर को जेएमएम कार्यालय के बाहर धरना दिया। समय समय पर इन्होंने अपनी नाराजगी दर्शाते रहे, लेकिन इनको आश्वासन के अलावा कुछ नहीं मिला। इन्होंने दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ जैसे पर्व भी अपना धरना प्रदर्शन जारी रखा। उम्मीदवार चुनने के लिए भाजपा करा रही सर्वे। भाजपा की 14 लोकसभा में से कुछ सीटों पर उम्मीदवारों के नए चेहरे दिखाई दे सकते हैं। जिन सीटों पर भाजपा पिछला चुनाव नहीं जीत पाई है, पश्चिमी सिंहभूम और राजमहल से पार्टी के नए चेहरे सामने आ सकते हैं। कुछ उम्मीदवार बढ़ती उम्र के कारण दोबारा चुनाव मैदान में नहीं उतारे जाएं, इसकी जगह पर भी नए चेहरे सामने आ सकते हैं। वैसे सांसद जिनका अब तक का कामकाज बहुत अच्छा अच्छा या बहुत संतोषजनक रहा, उनको छोड़कर शेष सांसदों के बारे में भी पार्टी उनकी सर्वे रिपोर्ट के आधार पर कोई भी फैसला ले सकती है। बता दें, लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों के चयन को लेकर भाजपा सर्वे करा रही है। सर्वे का काम एक निश्चित अंतराल पर हो रहा है। Jharkhand की सभी पंचायतों में होंगे स्वास्थ्य कार्यक्रम। भारत सरकार की उपलब्धियों को पूरे देश में बताने के लिए राष्ट्रव्यापी ग्रामीण जागरूकता अभियान की शुरुआत खूंटी से की गई है। विकसित भारत संकल्प यात्रा नाम से शुरू किया गया यह अभियान देश के साथ साथ राज्य के सभी जिलों में चलेगा। इसके तहत राज्य की सभी पंचायतों में स्वास्थ्य जागरूकता एवं स्वास्थ्य सुविधाओं को उपलब्धता को लेकर विभिन्न कार्यक्रम होंगे। यात्रा का आयोजन Jharkhand में 20 नवंबर से 25 जनवरी तक होगा। वहीं राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन Jharkhand का अभियान निदेशक आलोक त्रिवेदी ने जिला स्तर पर सिविल सर्जन एवं प्रखंड स्तर पर प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों को कार्यक्रम के लिए नोडल पदाधिकारी बनाते हुए दिशा निर्देश जारी किए हैं।
टनल में फंसे श्रमिकों के बचने की उम्मीद जगी। उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग में फंसे मजदूरों को बचाने के लिए चल रहे अभियान में नौ दिन बाद सोमवार को अच्छी खबर आई है। बचाव दल ने छह इंच की पाइपलाइन सफलतापूर्वक तैयार कर ली है। ऐसे में मजदूरों को सुरक्षित निकालने की उम्मीद फिर से जगी है। नई पाइपलाइन बनाने से भीतर फंसे लोगों को थोड़ी और राहत मिलने लगेगी। अब तक मजदूरों के साथ चार इंच के पाइप के ज़रिए संपर्क किया जा रहा था। इसी से ऑक्सीजन, दवाएँ और ड्राई फ़ूड भेजे जा रहे थे। अब छः इंच की नई पाइपलाइन से दाल, चावल, रोटी, सब्ज़ी भी भेजी जा सकेगी। वहां के डीएम अभिषेक रुहेला ने बताया है कि तिरपन मीटर पाइप ड्रिल किया गया है। इसी बीच केंद्र सरकार के आग्रह पर अंतर्राष्ट्रीय टनल विशेषज्ञ अर्नोल्ड डिस्की ने भी जायजा लिया है। अश्विनी चौबे से सीएम सोरेन के मंत्री की मुलाकात ने चढ़ाया सियासी पारा। मिशन 2024 को लेकर Jharkhand की राजनीति बिसात बिछ रही है। ऐसे में संभव है कि भाजपा में कट्टर हिंदुत्व के पैरोकार पर्यावरण वन राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे और जरमुंडी से कांग्रेसी विधायक व Jharkhand के कृषि मंत्री की शनिवार को dumka परिसदन के एक बंद कमरे में तकरीबन डेढ़ घंटे की मुलाकात हुई। दोनों नेताओं के बीच यह मुलाकात महज औपचारिक व शिष्टाचार से ही जुड़ी हो, लेकिन राजनीतिक की समझ रखने वाले इसे कई नज़रिए से देख रहे हैं, भविष्य की राजनीति की कड़ी से जोड़ भी रहे हैं। Ranchi में झाड़ू पोछा को लेकर दो पड़ोसी आपस में भिड़े। राजधानी Ranchi के बरियातू थाना क्षेत्र में दो पड़ोसियों के बीच मामूली विवाद में लड़ाई इतनी बढ़ गई कि दोनों पड़ोसी आपस में भिड़ गए और दोनों के बीच जमकर मारपीट हुई। मामला मारपीट तक ही नहीं निपटा, एक पड़ोसी ने दूसरे पड़ोसी के घर में आग भी लगा दी। इसको लेकर Ranchi के बरियातू थाना में एफआईआर दर्ज कराई गई है। बता दें, Ranchi के बरियातू हाउसिंग कॉलोनी में झाड़ू पोछा को लेकर हुए विवाद में दोनों पड़ोसी आपस में भिड़ गए। मारपीट के दौरान रामजी राम नाम के एक युवक का सिर फट गया। मारपीट के बाद आरोपियों ने रामजी के घर में आग भी लगा दी। इस घटना से घर में रखे टीवी, फ्रिज समेत अन्य सामान जलकर राख हो गए हैं। 18 साल पूरा करने वाले स्टूडेंट को मिलेगा मतदाता पहचान पत्र। Jharkhand के स्कूलों से 18 वर्ष पूरा कर पास आउट करने वाले बच्चों को अब मतदाता पहचान पत्र देकर विदा किया जाएगा। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा इसकी तैयारी शुरू कर चुकी है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने इसे जमीन पर उतारना शुरू कर दिया है। सोमवार 20 नवंबर को इसको लेकर राज्य के सभी जिलों के उपायुक्तों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये निर्देश दिए गए हैं। इस मौके पर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के द्वारा इस कार्य को गंभीरता से अमल करने के निर्देश दिए गए। तीन सत्र में हुए अलग अलग जिलों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में मतदाता सूची पुनरीक्षण के अलावा लोकसभा चुनाव की तैयारी की समीक्षा की गई है।
अविनाश पांडे के पुत्र की शादी में शामिल होंगे Cm Hemant. कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे के पुत्र गौरांग की शादी में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सहित सत्तारूढ़ दल झामुमो, कांग्रेस और राजद के कई नेता शिरकत करेंगे। 23 नवंबर 2023 को नागपुर के अमरावली रोड स्थित आलीशान बैंक्वेट हॉल में आयोजित शादी समारोह में भाग लेने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम 23 नवंबर 2023 की दोपहर बाद विशेष विमान से नागपुर रवाना हो जाएंगे। मुख्यमंत्री का नागपुर में रात्रि विश्राम की संभावना है। वहीं 24 नवंबर की सुबह लौटने के बाद मुख्यमंत्री साहेबगंज और पाकुड़ का दौरा करेंगे। धन्यवाद।